क्या भारत में बेरोजगारी अपनी चरम पर पहुंच चुकी है? चुनाबी माहौल के बीच आखिर क्यों एक बार फिर बेरोजगारी का मुद्धा चर्चा में है दरसल International Labour Organization यानी ILO की एक रिपोर्ट में भारत के अंदर रोजगार के परिद्रिश्य को लेकर कई चौकाने वाले खुलासे हुए है इसमें सबसे बड़ी बात जो सामने आई है वो ये है कि भारत में कुल बेरोजगारों में से 83 प्रतिशत युबा है इस बीच कॉंग्रिस नीतार राहूल गांधी नी अपनी सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर पोस्ट शेर करते हुए बेरोजगारी को लेकर केंदर सरकार को घेरा है नमस्कार मैं हूँ राजीश शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके है One India Hindi इस वीडियो में हम International Labour Organization की रिपोर्ट में क्या है ये तो जानेंगे ही लेकिन उससे पहले जानते हैं कि राहूल गांधी ने अपनी पोस्ट में क्या लिखा देश में बढ़ती बेरोजगारी दर के बीच राहूल गांधी का एक पोस्ट काफी वाइडल हो रहा है इस पोस्ट में राहूल गांधी ने देश के सर्वोच शिक्षन संस्थानों में से एक IIT के स्टूडेंट्स को प्लेस्मेंट ना मिलने का मुद्दा उठाया है साथी राहूल गांधी ने हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल भी अपनी पोस्ट में शेयर किया है वे अपनी पोस्ट में लिखते हैं बेरोजगारी की बीमारी की चपेट में अब IIT जैसे शिर्ष संस्थान भी आ गए हैं IIT मुंबई में पिछले वर्ष 32 प्रतिशत और इस वर्ष 36 प्रतिशत स्टूडेंट्स का प्लेस्मेंट नहीं हो सका है देश के सबसे प्रतिश्टित तकनीकी संस्थान का जब ये हाल है तो कल्पना कीजिए बीजेपी ने पूरे देश की स्थिती क्या बना रखी है कॉंग्रेस द्वारा युवाओं के लिए रोजगार का ठोस प्लान देश के समक्ष रखे लगभग एक महीना बीच चुका है पर भाजपा सरकार ने इस मुद्दे पर अब तक सांस भी नहीं ली है नरेंद्र मोधी के पास ना रोजगार देनी की कोई नीती है और ना ही नियत ये सिर्फ भाबनात्मक मुद्दों के जाल में फसा कर देश के युवाओं को धोका दे रही हैं युवा इस सरकार को उखाड कर अपने भविश्य की नीव खुद रखेगा कॉंग्रेस का युवा न्याय देश में एक नई रोजगार क्रांती को जन्म देगा वहीं बात अगर ILO की रिपोर्ट की करें तो ILO ने Institute of Human Development के साथ मिलकर India Employment Report 2024 पब्लिश की है इसके हिसाब से अगर भारत में 100 लोग बेरोजगार है तो उसमें से 83 लोग युवा है इसमें भी अधिकतर युवा शुक्षित है ILO की रिपोर्ट में ये भी सामने आया है कि देश के कुल बेरोजगार युवाओं में पढ़े लिखे बेरोजगार की संख्या ज्यादा है जो सन 2000 की मुकाबले अब डबल हो चुकी है साल 2000 में पढ़े लिखे युबा बेरोजगारों की संख्या कुल युबा बेरोजगारों में 35.2 प्रतिशत थी साल 2022 में ये बढ़कर 65.7 प्रतिशत हो गई है इसमें उन्हीं पढ़े लिखे युबाओं को शामिल किया गया है जुनकी कम से कम दस्वी तक की शुक्षा पूरी हो चुकी है रिपोर्ट में वेजिस को लेकर भी एक बात कही गई है साल 2019 के बाद से रेगुलर वर्कर्स और सेल्फ इंप्लोईड लोग दौनों की इंकम में गिरावट का ट्रेंड देखा जुआ रहा है वहीं अन्स्किल्ड लेवर फोर्स में भी कैजूल वर्कर्स को 2022 में सही से न्यून्तम मजदूरी नहीं मिली है कुछ राज्यों में रोजगार की स्थिती काफी डैनिया है ये राज्यों विहार, उत्तरप्रदेश, उडिसा, मध्यप्रदेश, जहरकंड और 36 गड़ है आयलो की रिपोर्ट आने के बाद से आरबियाई के पुर्भ गवर्नर रगुराम राजन की एक बात सच साबित होती हुई नजर आ रही है रिपोर्ट आने से एक दिन पहले ही देश के पुर्भ आरबियाई गवर्नर और मशहूर एकॉनोमिस्ट रगुराम राजन ने कहा था कि भारत को अपनी एकनॉमिक ग्रोथ के मजबूत होने की हाईप पर भरूसा नहीं करना चाहिए ऐसा करना उसकी बड़ी भूल होगी बज़ाए इसके भारत को अपनी एकॉनोमी में मौजूद बुनियादी समस्याओं को दूर करना चाहिए जैसा की अपने एजुकेशन सिस्टम को ठीक करने पर ध्यान देना चाहिए तो यह था ILO की रिपोर्ट का पूरा लिखा जोखा इस वीडियो में फिलहाल इतना ही खबरों से जुड़े ताजा अपडेट के लिए वन इंडिया हिंदी को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें धन्यवाद